नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, हमारे पूर्वज पिछले कई हजारों सालों से खेती करते हुए आ रहे हैं और वो अपने समय में ऐसी फसलें लगाते थे, ऐसे अनाज खाते थे जो कि आज के दिन पे देखने को नहीं मिलते हैं। तो आज की इस video में आपको एक ऐसी प्राचीन फसल के बारे में जानकारी देने वाला हूं जो कि कम समय में कम लागत में तैयार भी हो जाती है, जिसके कि कई सारे हेल्थ बेनिफिट भी हैं। तो ये जो फसल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, इसको आपके यहाँ क्या कहा जाता है? कुछ लोग कह रहे होंगे हमारे यहाँ इसको चेना कहा जाता है, कुछ लोग कहते होंगे इसको हमारे यहाँ चीना कहा जाता है, कुछ लोगों के यहाँ इसको जेठी सांवा कहा जाता है, कुछ लोगों के यहाँ इसको पुनर्वा कहा जाता है। हमारे देश में बहुत सारी बोली हैं, बहुत सारी भाषाएं हैं, उन भाषाओं में इसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जो इसका इंटरनेशनल नाम है, यानी जो इसका अंग्रेजी नाम है, वो है proso millet. किसान भाइयों, इस video में हम इसको proso millet ही कहेंगे क्योंकि ये इसका इंटरनेशनल नाम है। इसकी खेती चीन में पिछले सात हज़ार सालों से की जाती है और आज के समय में इसकी जो खेती है भारत, रूस, यूक्रेन, मध्य एशिया, तुर्की, रोमानिया जैसे खेतों में बड़े पैमाने पे की जाती है। इसके पीछे का रीजन है कि कम समय में तैयार हो जाती है, बिना किसी ज़्यादा खाद, बिना किसी ज़्यादा सिंचाई के। और ये वो इसको भी खा सकते हैं, वो लोग जिनको कि गेहूं खाने से एलर्जी है वो भी इसको खा सकते हैं और इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट हैं। तो आज की इस video में हम इसके बारे में संपूर्ण जानकारी जानने वाले हैं, जैसे मिलेट के लिए उपयुक्त मिट्टी, खेत की तैयारी, बीज दर और उपचार, बुआई का सही तरीका, बुआई का सही समय, खाद उर्वरक प्रबंधन, सिंचाई का सही तरीका, खरपतवार नियंत्रण, कीट और रोग नियंत्रण, फसल कटाई और उत्पादन। पूरी जानकारी सही विधि समझने के लिए video को आप पूरा देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी महत्वपूर्ण video मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, इसकी खेती आप हर तरह की मिट्टियों में कर सकते हैं, अच्छी से अच्छी और ख़राब से ख़राब। यानी अगर आपको चेना की खेती करनी है तो आप अच्छी से अच्छी मिट्टी में भी कर सकते हैं और ख़राब से ख़राब मिट्टी में भी आप इसकी खेती कर सकते हैं। रेतीली दोमट से लेकर के काली मिट्टी तक आप इसकी खेती आसानी से कर सकते हैं। जो मिट्टी है वो अच्छी जल निकास वाली होनी चाहिए और खेत में किसान भाइयों जो पोषक तत्व हैं वो अच्छी मात्रा में होनी चाहिए। खेत की तैयारी के लिए आपको एक से दो जुताई कर लेनी है, सौ से डेढ़ सौ क्विंटल गोबर की खाद डाल देनी है, फिर दो से तीन जुताई और कर देनी है, उसके बाद क्यारी बना लेनी है। आपका जो खेत है वो बुआई के लिए तैयार हो गया है। इसकी जड़ें होती हैं काफ़ी उथली होती हैं, तो बहुत ज़्यादा गहरी जुताई करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। एक एकड़ खेती के लिए आपको चार से पाँच किलो बीज की ज़रूरत होती है और जमाव अच्छा करे, कोई रोग और समस्या उसके बाद ना आए जमाव के बाद, उससे बचने के लिए किसान भाइयों हमें उसको एग्रोसन लेना है या फिर एग्रोसन जीएन आपको नहीं मिल रहा है तो उस स्थिति में आप सेरेसन ले सकते हैं। जो भी लें आप इसको ढाई ग्राम ले लीजिए, चाहे वो सेरेसन हो चाहे वो एग्रोसन जीएन हो। ढाई ग्राम में आप इसको एक किलो बीज उपचारित करके बीज की बुआई करें, कोई समस्या आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम बात करें कि इसकी बुआई का सही समय क्या है, तो इसकी खेती हमारे यहाँ साल में दो बार की जाती है। जो पहली बुआई का समय होता है गर्मी के लिए, वो इसकी बुआई अप्रैल के मध्य में की जाती है। आप आधे मार्च से आधे अप्रैल में इसकी बुआई आसानी से कर सकते हैं, जबकि जो इसकी मेन बुआई खरीफ में की जाती है उसके लिए आप जून से जुलाई तक इसकी बुआई कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि इसकी बुआई का सही तरीका क्या है तो किसान भाई जो proso millet है इसकी बुआई के समय आपको ये ध्यान रखना है कि आपको लाइन से लाइन की दूरी 25 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 10 सेंटीमीटर रखनी है। ध्यान रखें, अगर आप लाइन में बुआई करते हैं तब आपका जमाव भी अच्छा होता है, कल्ले भी अच्छे निकलते हैं और जो आपका उत्पादन है वो भी अच्छे से होता है। तो इसलिए आपको इसकी जो बुआई है वो लाइन में करनी चाहिए। बहुत सारे किसान भाई इसकी जो रोपाई है वो धान की तरह कर देते हैं, तो आप वो भी कर सकते हैं। छिड़काव विधि से ना करें, क्योंकि अगर बीज आसपास ज़्यादा हो जाएंगे तो आपकी जो फसल है वो ख़राब भी हो सकती है। अगर हम इसमें खाद प्रबंधन की बात करें तो किसान भाइयों इसमें खाद की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि यह जो फसल है वो कम समय में तैयार हो जाती है। तब आप बुआई के समय एक एकड़ में 20 किलो यूरिया, 15 किलो डीएपी और 8 से 10 किलो पोटाश डाल दीजिए। इसको डाल करके आप बुआई कर दीजिए और 25 से 30 दिन बाद जब आप इसकी पहली सिंचाई करने जा रहे हो तो एक एकड़ में 25 किलो यूरिया और डाल दीजिए। इसके अलावा आपको कोई और खाद डालने की ज़रूरत नहीं होती है। सिंचाई इसमें काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। अगर बरसात में आप इसकी खेती कर रहे हैं तब आपको सिंचाई की कोई ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर जिस समय कल्ले निकल रहे हैं और दाना भर रहा है, अगर उस समय आपके खेत में नमी नहीं है तो उस स्थिति में आपको इसकी जो सिंचाई है वो कर देनी चाहिए। लेकिन अगर आप इस गर्मी में इसकी खेती कर रहे हैं तब आपको 2 से 4 सिंचाई की ज़रूरत पड़ सकती है। पहली सिंचाई आप बुआई के 25 से 30 दिन पे करें, उसके बाद यूरिया डाल दें जैसे मैंने आपको अभी बताया था। दूसरी सिंचाई इसकी आप 40 से 45 दिन की अवस्था पे करें। इससे अलावा आपको कोई सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि यह जो फसल है किसान भाइयों कम समय में तैयार हो जाती है। और जैसे कि मैंने कहा कि इसमें आपको ज़्यादा सिंचाई इसलिए भी नहीं देना है क्योंकि ये उथली जड़ वाली फसल है। जिन फसलों की जड़ जो होती है उथली यानी ज़्यादा नीचे नहीं जाती है, अगर उनकी आप ज़्यादा सिंचाई कर देंगे तो पौधा गिर सकता है। तो भारी सिंचाई ना करें, हल्की सिंचाई करें, ज़्यादा सिंचाई ना करें या सुबह शाम सिंचाई करें। अगर खेत में पानी रुक रहा है तो आप उसको निकाल ज़रूर दीजिए। और खरपतवार नियंत्रण भी इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। किसान भाइयों इसमें हमें दो बार खरपतवार नियंत्रण करना बहुत ही ज़रूरी होता है। पहली जो निराई गुड़ाई है वो 20 दिन में कर लेनी चाहिए, जो दूसरी निराई गुड़ाई है उसे 35 से 40 दिन में कर लेनी चाहिए। कीट और रोग नियंत्रण की बात करें तो इसमें जो सबसे प्रमुख कीट लगता है वो है प्ररोह मक्खी। किसान भाई जो प्ररोह मक्खी है ये सब्जियों में भी अटैक करती है, लेकिन इसके लिए ये प्रमुख है। इसके अलावा इसमें कोई और कीट नहीं लगता है। या जो कीट है किसान भाइयों ये इसके अंकुरण के समय ही आ जाता है, यानी अगर आपने इसका नियंत्रण नहीं किया तो जमाव के समय जो ही ये पौधे को ख़राब कर देगा। ये अंकुरण के समय ही ये इसमें आ जाता है और अटैक करने लगती है। उससे बचने के लिए आपको बुआई के समय किसान भाइयों अगर आपके खेत में कीड़े लगते हैं तो आपको बुआई के समय 2 से 3 किलो थीमेट ले लेना है।
बीज के साथ में डाल के बुआई कर सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप सीधे मिट्टी में ही मिला दीजिए। रोगों की बात करें तो इसमें एक रोग भी आता है। इसका जो रोग है वो है हेड स्मट। किसान भाई, यह जो रोग है ये इसकी काफ़ी आम समस्या है और ये आम समस्या हो भी क्यों ना, क्योंकि इसमें जो किसान भाई रोग है ये कहीं बाहर से नहीं आता, ये इसके बीज के अंदर ही होता है। और अगर आप चाहते हैं कि ये समस्या आपके ना आए, जैसे मैंने आपको बीज उपचार के बारे में बताया, आपको उस तरीके से बीज को उपचार कर लेना चाहिए। अब प्रभावित पौधा कैसे दिखता है वो भी जान लीजिए। इसको जो किसान भाई प्रभावित फूल होता है उसके गुच्छे लंबे और मोटे हो जाते हैं और इसका जो फल किसान भाइयों काटने से पहले ही गुच्छे फट जाते हैं, जो दाना है वो गिर जाता है। इससे पता चलता है कि इसमें ये रोग लगा हुआ है। उससे बचने के लिए आप इसको किसान भाइयों सेरेसन से उपचारित करके बोएंगे तो कोई समस्या ही नहीं आएगी। और जैसे ही आपकी फसल पैंसठ से पचहत्तर दिन के आसपास होगी, अलग अलग किस्मों के अनुसार आपकी फसल पक करके तैयार हो जाएगी। जब आपकी फसल दो तिहाई पक करके तैयार हो जाए तभी हमें उसकी कटाई करना शुरू कर देना चाहिए। लेकिन अगर आप ध्यान रखें, अगर आपकी जो फसल है वो बीच बीच में कहीं से पक रही है तो आपको बीच से कटाई करना शुरू कर देना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इन सब चीज़ों की जो किस्में होती हैं वो हाइब्रिड तो आती नहीं है। बहुत सारे किसान भाई अन्य किसानों से ही लेते हैं, तो जो बीज होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, तो कोई पक जाता है, कोई सूख जाता है। इस स्थिति में आपको बीच में कटाई कर लेनी है और जब आप आगे बुआई करें तो बीजों को छांट करके बुआई करें। और किसान भाइयों जैसे ही जो आपका, जैसे मैंने कहा पचहत्तर दिन में फसल कटाई के लिए तैयार हो जाती है, कटाई के बाद इसको आप थ्रेसिंग कर सकते हैं, बैल की सहायता से भी आप इसकी जो किसान भाइयों हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। अगर हम एक एकड़ में उत्पादन की बात करें तो एक एकड़ में किसान भाइयों आपको चार क्विंटल से लेकर के बारह क्विंटल तक का उत्पादन अलग-अलग किस्मों के अनुसार मिल सकता है।